यह सच है कि रंग बदलता था वो हर लम्हा, मगर वही तो सबसे कामयाब चेहरा था। 2023 के विधानसभा चुनाव में कामयाबी के शिखर पर चढ़ते हुए बीजेपी ने सत्ता हासिल की, लेकिन अब कुछ रंग मंत्रियों का बदलने लगा है और इस रंग में बयानों की तासीर बदलने लगी है। अब ये तासीर क्यों बदल रही है, क्या उपचुनाव इसका सबसे बड़ा कारण है, ये जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज इस वीडियो में कौन से सवालों पर होगी बातचीत, जरा ये भी जान लेते हैं। पहला सवाल, Rajasthan से प्रधानमंत्री Modi क्यों हैं नाराज? क्या वाकई प्रधानमंत्री Modi Rajasthan से नाराज हैं? ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा Rajasthan के ही एक मंत्री कह रहे हैं। आखिर उनके इस तरह के बयान देने की और ये बात कहने के पीछे की वजह क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे और इसका आशय क्या है। सवाल नंबर दो, भजन सरकार की सौ दिनों की कार्य योजना जो थी, क्या वो फेल हो गई है? यह सवाल इसलिए पूछा जा रहा है कि क्या अब जिस तरह के बयान मंत्रियों के आ रहे हैं और सामने उपचुनाव है, उसमें सौ दिनों की कार्य कार्य योजना जिसका बखान सरकार में आते ही पूरे कैबिनेट ने किया था, अब वो डिफोकस उपचुनाव से पहले वो सौ दिनों की कार्य योजना क्यों हो गई है? सवाल नंबर तीन, फैसलों पर यूटर्न, सरकार में क्या कोई अंदरूनी घमासान मचा है? कल भी मैंने अपनी INSIDE STORY में आपको बताया था कि शिक्षा विभाग में किस तरह से अध्यापकों के तबादलों समेत आठ बड़े फैसलों पर यूटर्न लिया जा चुका है और सरकार के भीतर अलग-अलग विभागों में इस तरह के कई ऐसे फैसले हैं जिन पर यूटर्न लिया गया है। अब इस पर एक मंत्री कह रहे हैं भाई यूटर्न को गलत परिभाषित किया गया है। अब एक के बाद एक फैसले पर पलट रही है सरकार, तो आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? सवाल नंबर चार और अहम सवाल, पूर्व सरकार की नाकामियों पर क्या उपचुनाव का दांव खेला जा रहा है? यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है। दरअसल पहले सवाल से शुरुआत करेंगे कि Rajasthan से प्रधानमंत्री narendra modi नाराज हैं क्या? लेकिन इस सवाल पर आगे बढ़े, आपको बता दें उससे पहले कि Rajasthan की राजनीति, उसके सटीक विश्लेषण और अंदर की खबरें दिखाने वाला स्पेशल शो INSIDE STORY लेकर मैं हूं आपके साथ भविष्य त्यागी। दरअसल Rajasthan के जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी मंत्री कन्हैयालाल चौधरी कह रहे हैं कि भाई Rajasthan से प्रधानमंत्री Modi नाराज हैं, और वो इसलिए क्योंकि केंद्र की योजना जो चलाई जा रही थी पूर्व की गहलोत सरकार में, उसका फायदा Rajasthan को नहीं मिल पाया। भ्रष्टाचार होते रहे Rajasthan में, भ्रष्टाचार पर अंकुश पूर्व की सरकार नहीं लगा पाई और इसी वजह से लोकसभा चुनाव में 11 सीटें हारनी बीजेपी को पड़ गई और इस वजह से तमाम मंत्रियों से प्रधानमंत्री Modi जो हैं, मौजूदा बीजेपी सरकार में जो प्रदेश सरकार में मंत्री हैं, उनसे प्रधानमंत्री Modi नाराज है कि भाई इतना पैसा और इतनी योजनाएं जो हैं Rajasthan के लिए चलाई गई, इतना पैसा दिया गया, बावजूद इसके जो है Rajasthan को वो लाभ नहीं मिला और एक चुनावी सेटबैक बीजेपी को लगा। अब उपचुनाव से पहले देखिए, जैसा मैंने पहले कहा कि एक तरफ तो 100 दिन की कार्य, कार्य योजना की बात कहकर बीजेपी लगातार ये दावा कर रही थी कि 100 दिनों में पूरे Rajasthan की एक तरीके से सरकार की जो तस्वीर है, तासीर है और जो परिपाटी काम करने की है उसको बदल दिया जाएगा। एक ड्रास्टिक चेंज सरकारी कामकाज में लाने की बात की जा रही थी, लेकिन अब फिर से उपचुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, या यूं कहें जैसे ही उपचुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है, अब फिर से पूर्व की सरकार की नाकामियों को एक तरीके से प्रोजेक्ट करने का काम किया जा रहा है। क्या क्या कन्हैयालाल चौधरी ने जिस तरीके का बयान दिया उसकी पूरी रेडियस के भीतर, या यूं कहें कि उसकी धुरी उपचुनाव तक टिकी है कि अब फिर से उपचुनाव जो है पूर्व की सरकार की नाकामियों पर आरोप प्रत्यारोप के दायरे में ही उपचुनाव जो है लड़ा जाना है, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। अब सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं कन्हैयालाल चौधरी।
उन्होंने गलती की, उसकी सजा मैं भुगता। पैसा देश के यशस्वी प्रधानमंत्री Modi जी ने दिया और सजा सरकार बदलने के बाद में Rajasthan की जनता ने ये सोचा कि ये भारतीय जनता पार्टी के काम नहीं करे। अरे भाई, पाँच साल तक आपने काम नहीं किया, मार्च तक हम उसको समझ रहे हैं, जो भ्रष्टाचार किए उनके ऊपर रोक लगा रहे हैं। यहाँ उदयपुर ग्रामीण के अंदर कोई एक एक्शन ऐसा बैठा था पहले, वो जो दुनिया भर के भ्रष्टाचार यहाँ आने के बाद में कई लोगों से जब मैंने बात की कि साहब हमारा काफ़ी कुछ सुधार हुआ, उस पर रोक लगाते रोक लगाते हम आचार संहिता में चले गए। आचार संहिता के बाद में जब रिजल्ट आया तो ग्यारह सीटें में जनता ने भुगता। मैंने विधानसभा में बोला कि आप लोगों ने समय पे काम करते हैं, समय पे इस पैसे का सदुपयोग करते हैं, भ्रष्टाचार नहीं करते। आज उस उपभोक्ता की जहाँ आपने टूटी लगा दी, उसमें अगर पानी आता तो ये सज़ा हमें नहीं मिलती, हमारी ग्यारह सीटें गई है। काफ़ी दुख हुआ। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री Modi जी भी हमसे खूब नाराज़ हुए कि आप लोगों ने इतना पैसा देने के बाद में भी Rajasthan के अंदर हमें ग्यारह सीटों का नुकसान होना पड़ा।
तो कन्हैयालाल चौधरी ने सीधे तौर पर, स्पष्ट तौर पर यह कहा है कि पूर्व की सरकार में कामकाज नहीं हो पाए और इस वजह से लोकसभा चुनाव में एक चुनावी सेटबैक, एक चुनावी झटका बीजेपी को लगा। इससे प्रधानमंत्री narendra modi नाराज हैं। अब सवाल यह उठ रहा है कि क्या वाकई आने वाले समय में उपचुनाव की जो रूपरेखा है वो इसी एजेंडे पर, इसी प्रोपागेंडा पर क्या बुनी जाएगी या फिर ये गढ़ी जाएगी। अब उपचुनाव में सरकार की उपलब्धि एक तरफ मुख्यमंत्री भजनलाल लगातार मैनिफेस्टो में या संकल्प पत्र में किए गए दावों वादों को लेकर यह दावा करते नजर आ रहे हैं कि देखिए जो गारंटियां थी संकल्प पत्र में, उन गारंटियों को एक एक करके पूरा किया जा रहा है। रोजगार को लेकर भी कई बातें कही गई कि कभी आठ हजार, कभी तेईस हजार, कभी चालीस हजार, ये आंकड़े सरकार की तरफ से, मुख्यमंत्री की तरफ से पेश किए गए कि देखिए एक एक करके रोजगार समेत तमाम बाकी गारंटियों को पूरा किया जा रहा है। लेकिन फिर भी कार्य योजना मंत्रियों के फोकस में नहीं है। सौ दिन की वो कार्य योजना आखिर मंत्रियों के फोकस में क्यों नहीं है, ये अपने आप में सवाल खड़ा कर रहा है। क्या किसी तरह का तालमेल मंत्रियों या यूं कहे कि पूरा जो सरकारी खाका है उसमें कोई तालमेल नहीं बैठ पा रहा है क्या? क्योंकि दिल्ली से सख्त निर्देश सरकार को मिले हैं कि जो कामकाज आप कर रहे हैं उनको जनता के बीच लेकर जाइए, उसको प्रोजेक्ट कीजिए और उसको आने वाले समय में, समय के लिए एक चुनावी जो है मॉडल के रूप में जनता के बीच में रखे। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। अब कन्हैयालाल चौधरी फिर से गड़े मुर्दे उखाड़कर पुरानी सरकार की पूंछ पकड़कर उपचुनाव में जाने की तैयारी कर रहे हैं, ऐसा उनके बयान से लग रहा है। जोगाराम पटेल साहब भी, अब देखिए जोगाराम पटेल साहब भी, किरोड़ीलाल मीणा साहब ने जिस तरह से तबादलों को लेकर अध्यापकों के तबादले के जो आदेश जारी किए गए उस पर पत्र लिखा, सरकार को कुछ ही घंटों में वो तबादले पर यूटर्न लेना पड़ा, फैसला पलटना पड़ा। अब जोगाराम पटेल कह रहे हैं कि भाई देखिए यूटर्न का जो यूटर्न आप लोग कह रहे हैं वो यूटर्न नहीं है, यूटर्न को गलत तरीके से परिभाषित किया गया है। जोगाराम पटेल को आप सुनिए, उसके बाद आगे चलते हैं।
देखिए, यू टर्न को कुछ गलत अर्थों में परिभाषित किया गया है। जहाँ तक नगर पालिकाओं में सेवन सदस्य की नियुक्ति का प्रश्न था, नियुक्ति हुई थी, आदेश निकले थे, परंतु हमारे उसमें एक त्रुटि हो गई थी और त्रुटि को जो ही जानकारी तुरंत हमने उसको रोका है, उसका यू टर्न उसको कैंसिल नहीं किया है। रोकना और कैंसिल करने में फ़र्क है, उसका दुरुस्त होगा और तुरंत वापस आदेश होंगे। जहाँ तक हमारे अध्यापकों में ट्रांसफ़र के आदेश आना और उसको रोकने का प्रश्न है, चूँकि हमारी पार्टी में हर हर कार्यकर्ता और जनप्रतिनिधि को मान दिया जाता है, उसको महत्व दिया जाता है। ट्रांसफ़र के उपरांत हमारे जनप्रतिनिधि ने, वरिष्ठ नेता ने एक आपत्ति की कि इसमें इस तरह से थोड़ा ठीक नहीं है, तो उसको महत्व दिया गया, आदर दिया गया, मान दिया गया और उस ट्रांसफ़र लिस्ट को थोड़े दिन के बाद रोका गया।
हम विधिवत तुरंत इसको फिर जारी करेंगे, इसीलिए यू टर्न वाली जो आपकी परिभाषा है वो ठीक नहीं है। हम हमारे कार्यकर्ताओं को, जनप्रतिनिधियों को महत्व देते हैं, मान देते हैं और गलती होती तो तुरंत सुधार करते हैं, न गलत बयानी करते हैं, न यू टर्न करते हैं, न झूठ बोलते हैं। हमारे यहाँ पूरी पारदर्शिता है, सभी का मान है, आंतरिक लोकतंत्र भी हमारी पार्टी में ही है।
क्या होमवर्क किए बगैर ऐसे आदेश और ऐसे जो ट्रांसफ़र है हो जाती है?
उम्र और ट्रांसफर का कोई संबंध नहीं है।
Homework sir.
होमवर्क, हाँ, होमवर्क का नहीं है। ट्रांसफर की गई जिसे जनप्रतिनिधि को आपत्ति थी, आपत्ति उन्होंने की, हमारे बहुत सम्मानित नेता है, उनका आदर करते हुए थोड़े दिन की रोकी है, इसको ठीक करके वापस करेंगे।
सर आपने कहा कि कार्यकर्ताओं का मान सम्मान रखती है पार्टी, कार्यकर्ताओं बात सुनती है। गोविंद सिंह डोटासरा के चुनाव एजेंट को आपके विभाग की ओर से उनको सरकारी अधिवक्ता बना दिया।
ये स्टेटमेंट पूर्ण रूप से गलत है। वो हमारी पार्टी का कार्यकर्ता है, हमारे पार्टी के अनेक नेताओं ने उसका सिफारिश की है और वो कोई पुरानी बता के अनेक लोग किसी दूसरी पार्टियों में थे, हमारी पार्टी में आने के बाद हमारा काम करता है, हमारा कार्यकर्ता है, उसकी नियुक्ति हुई है, इसलिए इसको दुरुस्त।
तो आप आपकी पार्टी के जो पदाधिकारी उन्होंने आपत्ति दर्ज कराई है मतलब
आपत्ति हमारे यहाँ खुला खाता है ना, आपत्ति दर्ज करना तो कोई बुरी बात थोड़ी है, लेकिन वो हमारे पार्टी का कार्यकर्ता है, वहाँ के जनप्रतिनिधियों के, वहाँ के संगठन ने उसकी सिफारिश की है और उसकी सिफारिश के आधार पर हुआ है। फिर भी हम हमेशा खुले रहते हैं, अगर कहीं त्रुटि होती है तो दुरुस्त भी करते हैं, लेकिन जिसका जिक्र आप कर रहे हो उसमें त्रुटि नहीं है, उसकी सिफारिश के आधार पर भी वो हमारे पार्टी का कार्यकर्ता है।
सर दस महीने की सरकार में पाँच बड़े यू टर्न हो गए, आदेश वापस ले ले गए, रातों रात वापस ले ले गए। आपको लगता है सर कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप है, दो मंत्री हो, दो विभाग हो, किसी तरह का कोई कम्युनिकेशन दिखाई नहीं देता?
पुनः मैं छोटे भाई को दुरुस्त करता हूँ, यू टर्न नहीं है, हमारा आदेश निकलता है और हमारे नॉलेज में कोई चीज़ लाती है कि इसमें टेक्निकल कोई प्रॉब्लम है, टेक्निकल या तकनीकी त्रुटि है, तो हम उसको रोकते हैं, ठीक कर देते हैं, पुनः जारी करते हैं। ये तो एक निरंतर चलने वाली प्रशासनिक प्रक्रिया है, उसको कहते हैं यू टर्न, उसको कहते हैं आज मैंने कहा मैं ऐसा करूंगा, कल मैं कहूँगा मैं ऐसा नहीं करूँगा। आप फर्क समझें, यू तब होगा जब मैं जिधर पूर्व में जा रहा हूँ वापस पश्चिम में जाना शुरू करूँ। मैं ये कहूँ मैं पूर्व में ही जाऊँगा लेकिन थोड़े दिन बाद में जाऊँगा, ये यू टर्न नहीं है।
सर ये हमारा शब्द नहीं है, आप ही के सरकार के मंत्री किरोड़ी लाल जी मीणा ने कहा कभी कभी ज़िंदगी में यू टर्न लेना चाहिए, यू टर्न लेना अच्छी बात है। वहीं से ये
तो, तो किरोड़ी लाल ये बात क्या, कभी कभी जिंदगी में यू टर्न लेना चाहिए, तो इसको और तो ट्रांसफर ऑर्डर को जोड़ के थोड़ी देखा जा रहा है।
सर उन्होंने इसी संदर्भ में कहा, इसी
नहीं, वो किस संदर्भ का उसकी मुझे व्यक्तिगत जानकारी नहीं है, लेकिन जीवन में कभी कभी यू टर्न लेना चाहिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं।
सर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष आज भी आरोप लगाया है कि शिक्षा मंत्री जो है वो ठीक नहीं है, शिक्षा मंत्री को इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि बार बार वो इस तरह के बयान देते हैं जिससे शिक्षक समाज में एक नाराजगी उत्पन्न होती है।
मेरे
खासकर उन्होंने ये कहा है कि शिक्षा मंत्री को खुद शिक्षा की आवश्यकता है।
आदरणीय गोविंद जी ने क्या कहा है वो आप सबके बीच में है, और गोविंद जी की मेरी जहाँ तक जानकारी है सुर्खियों में रहने की आदत है और सुर्खियों के बयान को ज़्यादा महत्व नहीं देना चाहिए और स्वयं उनकी पार्टी भी उनके ऐसे बयानों को कोई महत्व नहीं देती, कोई समर्थन नहीं करता है। आपके उनके पूर्व के प्रदेश अध्यक्ष ले लो, आदरणीय अशोक गहलोत जी ले लो, उनके बातों का कोई समर्थन नहीं करता है। ये उनकी सुर्खियों में रहने की आदत है और सुर्खियों में रहता है, ये उनको सुर्खियों में रहने का उनको धन्यवाद।
तो सुना आपने, तबादलों को लेकर फैसला जो सरकार ने लिया उसको रोका गया। इसके अलावा जो स्थानीय निकायों में एक तरीके से राजनीतिक नियुक्तियां की गई थी या राजनीतिक जो सदस्य थे, बीजेपी के जो लोग थे जिनको मनोनीत निकायों में किया गया था, उस फैसले पर भी रोक सरकार ने लगाई। अब इन मामलों पर भी जोगाराम पटेल ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई देखिए, ये कोई यूटर्न नहीं है, ये तो फिलहाल मौजूदा वक्त के लिए फैसले रोक लिए गए हैं और आने वाले समय में इनको फिर से जारी कर दिया जाएगा। लेकिन सरकार को ये बताना पड़ेगा कि आखिर किन वजहों से ये फैसले रोके गए हैं। टीचर्स के तबादलों को लेकर तो कह रहे हैं कि देखिए हमारे जनप्रतिनिधि हैं किरोड़ी लाल मीणा और उनके कहने पर उनका सम्मान करते हुए रोके गए, लेकिन सम्मान करने के पीछे अगर किरोड़ी लाल मीणा ने तबादलों को रोकने की कोई बात कही या मंशा जाहिर की या आपसे अनुरोध किया तो फिर आपको बताना पड़ेगा कि उनको इन तबादलों के रोकने के पीछे की आखिर असली वजह क्या है। क्या बिना सोचे समझे सरकार की तरफ से या विभाग की तरफ से ये तबादलों के आदेश जो हैं वो जारी कर दिए गए थे और फिर सरकार की किरकिरी होने पर इन मामलों को या इस फैसले को वापस लेना पड़ा। और इसी तरीके से राजनीतिक नियुक्ति का मामला, इस पर, इस फैसले पर रोक लगाने का कोई कंक्रीट या कोई मजबूत आधार सरकार सामने नहीं रख पा रही है, मंत्री जोगाराम पटेल सामने नहीं रख पा रहे। बस बातों को गोलमोल घुमा करके या यूं कहें कि बातों की जलेबी छानने का काम जोगाराम पटेल साहब करते नजर आ रहे हैं। क्योंकि देखिए, मंत्रियों, सरकार और इस पूरे सरकारी सिस्टम जो Rajasthan में नई सरकार का डेवलप हुआ है, इसमें जाहिर तौर पर कम्युनिकेशन गैप तो पूरी तरह से नजर आता है। भले मुख्यमंत्री कोशिश बार-बार ये जद्दोजहद कर रहे हैं कि सरकार मुखरता से काम करे और सरकार आ, संकल्प पत्र में किए गए वादों को पूरा करते हुए एक मॉडल के तौर पर इसे पेश करे, लेकिन वो हो नहीं पा रहा। इसमें कई ऐसे मंत्री हैं जो बार-बार सरकार की खुद किरकिरी कराते भी नजर आ रहे हैं।
अब देखिए, यू टर्न की बात हुई, लेकिन बार बार शिक्षा मंत्री कुछ इस तरह के बयान देते हैं जिससे सरकार बैकफुट पर आती है। खुद जो मंत्री, शिक्षा मंत्री मदन दिलावर हैं, वो भी बैकफुट पर आते हैं और सरकार की किरकिरी कराते नजर भी आते हैं। अब महिला टीचर्स को लेकर कुछ ऐसा कह गए शिक्षा मंत्री कि उनको इस पर सफाई भी पेश करनी पड़ी, लेकिन सफाई भी जो पेश करी उसमें भी बातों की जलेबी छानते वो भी नजर आए और एक बार फिर से सरकार पर सवाल उठ रहे हैं कि भाई आपके शिक्षा मंत्री देखिए किस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। देखिए, उन्होंने महिला टीचर्स को लेकर कहा कि देखिए स्कूलों में तो महिला टीचर्स इस तरह के कपड़े पहनकर आती है, लगता है कि अर्धनग्न है, अर्धनग्न होकर के स्कूलों में आती है, इस तरह की बयान दिया। फिर बाद में कहा कि मैंने अर्धनग्न शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, इसको गलत तरीके से जो है पोर्ट्रे किया गया। मैंने कहा, मदन दिलावर ने सफाई देते हुए कहा कि उन्होंने आ, कहा कि अध्यापक जो है, महिला अध्यापक, वो कम कपड़े पहनकर आती हैं और लगता है कि अर्धनग्न है। देखिए, अपने सफाई में भी वो कह रहे हैं अर्धनग्न शब्द का प्रयोग तो नहीं किया, लेकिन अपनी सफाई में भी अर्धनग्न कहते ही महिला टीचर्स को वो नजर आ रहे हैं। खैर, इस पर टीकाराम जूली ने कहा कि देखिए ये मानसिक दिवालियापन है मदन दिलावर का, और टीकाराम जूली ने इस पर इस्तीफे की मांग भी कर दी है। अब कहीं ना कहीं एक तरफ कम्युनिकेशन गैप है, दूसरी तरफ मंत्री जो किरकिरी करा रहे हैं। अब देखिए, मन्ना लाल रावत साहब सांसद हैं बीजेपी के, उन्होंने उदय जो उदयपुर में गोगुंदा सायरा इस इलाके में जो पैंथर्स का अटैक हो रहा है उसको लेकर बीएपी पर एक बड़ी हल्की टिप्पणी करते हुए कह दिया कि कई उपचुनाव से पहले एक राजनीतिक हथियार के तौर पर तो भारत आदिवासी पार्टी ने तेंदुए नहीं छोड़ दिए। हालांकि इस मामले पर पॉलिटिकल एनालिस्ट और राजनीतिक पंडित मन्ना लाल रावत के इस बात को बड़ी हल्की बता रहे हैं और कह रहे हैं कि इस तरह की असंवेदनशील जो बयान है और हल्के बयान है वो मन्ना लाल रावत को नहीं देने चाहिए, क्योंकि पैंथर्स के अटैक में अनेकों लोगों की जान चली गई, कई लोगों पर हमले हुए, कई गंभीर चोटें लोगों को आई और इसमें वन विभाग पैंथर्स को ट्रैंकुलाइज करने और कैप्चर करने में पूरी तरीके से नाकाम रहा। और इसके लिए जो सरकारी जिम्मेदारी बनती है वो पूरी तरीके से ध्वस्त नजर आई। और उसके बावजूद अगर बीजेपी सांसद इस तरह की बयानबाजी करके एक राजनीतिक मामला इसको बनाते हैं तो फिर कहीं ना कहीं ये बीजेपी सरकार, बीजेपी सांसदों की गंभीरता को कम करके बताने वाली बात है। इस तरह की बातें राजनीतिक पंडित जो है वो करते नजर आ रहे हैं। हालांकि बीएपी की तरफ से राज राजकुमार राउत ने इस पर मोर्चा जरूर संभाला और उन्होंने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि देखिए बीजेपी सांसदों का जो मानसिक संतुलन है वो बिगड़ गया। अब उपचुनाव है, जाहिर तौर पर इस तरह की बयानबाजी होगी, लेकिन जो इस तरह की हल्की और बयानबाजी है, इसके साथ साथ बाकी मंत्रियों की जो अभद्र या विवादित बयान है उसको लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। क्या कन्हैया लाल चौधरी इस पूरी जो इक्वेशन सरकार के फैसलों से लेकर मंत्री और सांसदों के बयानों से जो किरकिरी और जो डायनामिक सरकार को लेकर Rajasthan में बदलते नजर आ रहे हैं, क्या इशारा उनका इसी तरफ था? क्या इसी वजह से प्रधानमंत्री narendra Modi Rajasthan से नाराज हैं? इसी सवाल के साथ INSIDE STORY में इतना ही। वीडियो और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। अपनी बात, अपनी, अपना सवाल, अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए आप हम तक पहुंचा सकते हैं। Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें TV9 Rajasthan. नमस्कार।